हाय गाइस, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे हम मेज़ पाथ क्वेश्चन का सोल्यूशन। तो इसमें क्या था, आपको एक मेज़ का साइज़ दिया गया है एन और एम के टर्म्स में। आप top left corner में खड़े हैं, आपको bottom right corner में जाना है और उसके सारे रास्ते प्रिंट करने हैं। एक स्टेप में आप एक horizontal या एक vertical चल सकते हैं, ठीक है। तो जैसे वन वन से थ्री थ्री जाने के ये सारे रास्ते थे, तो आपको यही सॉल्व करना है। तो मैं इसमें ऐसा बोलूँगा कि आपके लिए ये वाला डायग्राम आपकी मदद करेगा। आप सोर्स पर हैं और आपको डेस्टिनेशन जाना है, तो आप कुछ इंटरमीडिएट्स पे जा सकते हैं। जैसे आप I one पे जा सकते हैं, आई टू पे जा सकते हैं, I three पे जा सकते हैं। यहाँ तक आपका एफर्ट ई वन है, यहाँ आपका एफर्ट ई टू है, यहाँ आपका एफर्ट ई थ्री है। यहाँ से मान लीजिए ये तीन रास्ते हैं, यहाँ से ये एक रास्ता है और यहाँ से ये दो रास्ते हैं। तो आपके एस से डी टोटल छः रास्ते हो जाएंगे। इन तीनों रास्तों को, ये अभी I one से डी के रास्ते हैं, इनको अगर अपग्रेड करके एस से डी का रास्ता बनाना होगा तो let us इनका नाम है P one, P two, P three. तो इनके मुंह पर ई वन एफर्ट लगाना होगा। I one से डी का रास्ता है पी वन पी या पी टू या पी थ्री, लेकिन एस से डी का रास्ता अगर आपको चाहिए तो वो ई वन पी वन होगा, ई वन पी टू और ई वन पी थ्री, ठीक है। इसी तरह से अगर ये पी फोर है तो एस से डी का रास्ता ई टू पी फोर होगा, और अगर ये पी फाइव और पी सिक्स है तो एस से डी का रास्ता ई थ्री पी फाइव और ई थ्री पी सिक्स होगा। तो ये इसका बेसिक प्रमाइज है, ठीक है। अभी आप जो आपकी मैट्रिक्स है, let us से हम थ्री बाई थ्री की मैट्रिक्स लेते हैं और आप यहाँ पर हैं one two three one two three, आप यहाँ पर हैं। तो वन कॉमा वन से बंदा दो स्टेप ले सकता है, या तो horizontal स्टेप लेकर, horizontal स्टेप लेगा तो ये रो कॉमा कॉलम, पहले रो है बाद में कॉलम, horizontal स्टेप लेगा तो रो वही रहेगी, कॉलम बढ़ेगा, vertical स्टेप लेगा तो यहाँ पहुँचेगा, ठीक है। और हमें जाना है थ्री थ्री। अब वन टू और थ्री थ्री के कुछ रास्ते अगर आपके पास हों, कुछ रास्ते आपके पास हों, तो वन टू से थ्री थ्री के जितने भी रास्ते हैं अगर उनके मुंह पर एच लगा दिया जाए और टू वन से थ्री थ्री के जितने भी रास्ते हैं उनके मुंह पर वी लगा दिया जाए तो आपके वन वन से थ्री थ्री के रास्ते बन जाएंगे। तो लाइए देखते हैं। बंदे ने वन वन ने एक horizontal स्टेप रख के यहाँ पहुँचा और एक vertical स्टेप रख के यहाँ पहुँचा। अब मैं आपको वन टू से थ्री थ्री के रास्ते दिखाता हूँ। एक रास्ता है ये, एक रास्ता है ये और एक रास्ता है ये, ठीक है। तो वन टू, ये this is one comma two से थ्री थ्री के तीन रास्ते हैं, वो तीन रास्ते मैं लिख देता हूँ। वन टू से थ्री थ्री के पहला रास्ता है एच वी वी, दूसरा रास्ता है वी एच वी और तीसरा रास्ता है वी वी एच। तो इन तीनों रास्तों को, जो one two comma one two से थ्री थ्री के जो तीन रास्ते हैं, इन तीनों को अगर वन वन से थ्री थ्री का रास्ता बनाना है तो इन तीनों के मुंह पे एच लगाना होगा। H H V V, H V H V, H V V H. क्यों लगाना होगा? क्योंकि एच से मूव करके वो यहाँ आते हैं और फिर यहाँ का रास्ता, एच मूव करके यहाँ आया और फिर यहाँ से आगे एच वी वी हो गया, एच मूव करके यहाँ आया फिर यहाँ से आगे वी एच वी हो गया, एच मूव करके यहाँ आया फिर यहाँ से आगे वी वी एच हो गया, ठीक है। सिमिलरली अब यहाँ से बात करते हैं, ये एक रास्ता है वी एच एच, ये एक रास्ता है एच वी एच और ये एक रास्ता है एच एच वी। तो ये है टू वन से थ्री थ्री के रास्ते, ये तीनों टू वन से थ्री थ्री के रास्ते हैं। अगर इन तीनों रास्तों को आप अपग्रेड करके वन वन से थ्री थ्री का रास्ता बनाना चाहते हो तो इनके मुंह पर वी लगाना पड़ेगा। वी का इफेक्ट लगाकर यहाँ आए और फिर यहाँ से वी एच एच करके यहाँ पहुंचे, वी का इफेक्ट लगाकर यहाँ आए और फिर एच वी एच इफेक्ट करके यहाँ पहुंचे, वी इफेक्ट करके यहाँ आए और यहाँ से आगे एच एच वी करके यहाँ पहुंचे। तो V V H H, V H V H, V H H V. बाकी हम अपना एक्सपेक्टेशन फेथ भी यूज करेंगे कि हम अज्यूम कर लेंगे वन टू से थ्री थ्री के रास्ते तो मिल जाएंगे, टू वन से थ्री थ्री के रास्ते तो हमें फेथ देगा, और जो फेथ से रास्ता आएगा इस एरे लिस्ट पे लूप लगाकर उनके सामने एच लगाकर इस एरे लिस्ट में ऐड कर देंगे, इस एरे लिस्ट पे लूप लगाकर उनके सामने वी लगाकर इस एरे लिस्ट में ऐड कर देंगे। तो ये हमारा ऑल इन ऑल चल रहा है। तो let us try to pull it off. हमने बनाया जी स्कैनर, हमारा प्यारा स्कैनर। फिर हमने बनाया जी एन, फिर जी लिया हमने एम, ठीक है जी, एन और एम का इनपुट ले लिया। अब हम क्या कहेंगे, paths equal to get maze paths one comma one से हमको जाना है एन कॉमा एम जाना है, मतलब टॉप लेफ्ट से हमें बॉटम राइट जाना है, ठीक है। आप जीरो कॉमा जीरो से एन माइनस वन और एम माइनस वन भी बोल सकते हैं, ठीक है। अगर आप जीरो से इंडेक्सिंग करते तो जो बॉटम राइट होता वो एन माइनस वन और एम माइनस वन होता, और जो टॉप लेफ्ट होता वो जीरो जीरो होता। तो इधर बीच में whatever you like it, that is not going to impact the solution. अच्छा जी, तो फिर जो हमारे से एक्सपेक्टेशन है कि हमको वन वन से एन एम का रास्ता मिलेगा। हमें फेथ क्या है, हमें फेथ ये है एच पाथ्स कि वन वन से मांगे हैं ना हमसे, तो यहां से डेस्टिनेशन के पाथ्स हमें मिल जाएंगे। ये horizontal मूव है या vertical मूव? ये horizontal मूव है कि कॉलम बढ़ा है, ठीक है। और हमें फेथ ये भी है कि हमें अगर मैं एक vertical मोशन करूँ तो मैं पहुंचूंगा एस आर प्लस वन पे और मेरा कॉलम चेंज नहीं होगा और डेस्टिनेशन तो कभी चेंज होता ही नहीं है, तो मुझे यहाँ से भी डी आर डी सी के रास्ते मिल जाएंगे, ठीक है। अब मैं इसको जेनरिक टर्म्स में यहाँ बात करता हूँ। मैं S R source row source column पे खड़ा हूँ, मुझे डेस्टिनेशन रो डेस्टिनेशन कॉलम जाना है। मैं अगर horizontal चलता हूँ तो मैं S R comma S C plus one पर पहुँचता हूँ। अगर मैं vertical कदम उठाता हूँ तो मैं S R plus one S C पर पहुँचता हूँ। अगर मुझे यहाँ से यहाँ के रास्ते मिल जाएँ जो कि मुझे मेरा फेथ देगा, तो इन रस्तों के ऊपर मैं एच लगा दूँ, इन रस्तों के मुंह पर मैं वी लगा दूँ, तो मेरे एस आर एस सी से डी आर डी सी के रास्ते बन जाएंगे।
तो देवियों और सज्जनों, हम अपना पाथ डिक्लेयर करते हैं। अब हम क्या करेंगे जी, एच पाथ्स में लूप लगाएंगे। horizontal पाथ जो है वो एच पाथ से हमने निकाला और पाथ्स में हमने ऐड किया, लेकिन उनके मुंह पर पहले एच लगाया, horizontal पाथ के मुंह पर पहले एच लगाया। यहाँ तक आने का काम भी तो करना होगा। फिर vertical पाथ्स पे लूप लगाया, उनके मुंह पर वी लगाया, वी पाथ। लास्ट में मैंने रिटर्न पाथ्स कर दिया। अब हम इस कोड से थोड़े से बेस केस पता करने की कोशिश करते हैं, थोड़ा ड्राई रन करते हैं इसको। ठीक है, हम वही वाली प्रॉब्लम लेके चलेंगे। ये हमारा छोटा रेक्टेंगल, थोड़ा बेस केस वगैरह फिगर आउट करेंगे। वन टू थ्री, कुछ फाइन ट्यून करना है तो वो देखेंगे। तो देखिएगा, आप वन वन पे खड़े हैं, आपने horizontal चला वन टू पे पहुंच गए, vertical चला टू वन पे पहुंच गए। अब यहाँ से भी horizontal और vertical चल रहे हो, यहाँ से भी horizontal और vertical चल रहे हो। horizontal चला वन थ्री पर पहुंच गए, vertical चला टू टू पर पहुंच गए, horizontal चला तो टू टू पर पहुंच गए, vertical चला तो थ्री वन पर पहुंच गए। रो कॉमा कॉलम है ना, पहले रो फिर कॉलम। यहाँ से भी horizontal vertical, horizontal vertical, horizontal vertical, horizontal vertical. Horizontal चला तो भाई बाहर निकल गए वन कॉमा फोर, vertical चला तो टू थ्री, horizontal चला तो टू थ्री, vertical चला तो थ्री टू, horizontal चला तो टू थ्री, vertical चला तो थ्री टू, horizontal चला तो थ्री टू, vertical चला तो फोर वन। तो ये वाले रास्ते तो बंद होते हैं। वन कॉमा फोर, क्या बकवास हो रही है, एच एच एच, तीन बार एच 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 करने की जगह नहीं है, बंद हो गया ये रास्ता। वी वी वी, ये रास्ता ही बंद हो गया। क्यों? वन वन से गए टू वन में, फिर गए थ्री वन में और फिर फोर वन में, ये कोई जगह ही नहीं है। ठीक है, बाकी अभी भी चल रहा है टू थ्री से। ठीक है, एक्चुअली आपको पता क्या रियलाइज़ करना है, ये रियलाइज़ करना है कि भाई यहाँ से आप दो रास्ते जा सकते हो, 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 मगर यहाँ से आप, यहाँ से आप डाउन नहीं जा सकते हो, सिर्फ horizontal जा सकते हो। यहाँ से आप डाउन नहीं जा सकते हो, सिर्फ horizontal जा सकते हो। यहाँ से आप राइट नहीं जा सकते हो, सिर्फ डाउन जा सकते हो। यहाँ से आप horizontal नहीं जा सकते हो, सिर्फ vertical जा सकते हो। तो आप जो राइट मोस्ट वॉल है वहाँ से सिर्फ vertical जा सकते हो, जो बॉटम मोस्ट वॉल है वहाँ से सिर्फ horizontal जा सकते हो। तो इसका आपको ध्यान रखना होगा। ठीक है, तो हम इसको ऐसा भी कर सकते हैं, ध्यान से देखिएगा, आप horizontal पाथ को डिक्लेयर कर लीजिए और आप vertical पाथ को भी डिक्लेयर कर लीजिए, इनिशियलाइज नहीं करिए।
ठीक है, या फिर ऐसा लिख लीजिए कि न्यू एरे लिस्ट, आपने इसको न्यू कर लिया, खाली एरे लिस्ट आपकी बना ली, न्यू एरे लिस्ट आपने बना ली। तो मेरी बात ध्यान से देखिएगा अभी मैं क्या कह रहा हूँ, उस बात ध्यान सुनिएगा। अगर, अगर आपका एस सी, आपका जो कॉलम है मैक्स कॉलम, वो डेस्टिनेशन कॉलम से छोटा है, मतलब आप राइट वॉल पे नहीं हैं, आप थोड़ा सा अंदर हैं, तो भाई आप horizontal कॉल लगा सकते हैं। ठीक है। और इसी तरह से अगर आपका एस आर डी आर से छोटा है, सोर्स रो डेस्टिनेशन रो से छोटी है, तो भाई आप vertical कॉल लगा सकते हैं। अब इसको ऑल इन ऑल ध्यान से देखिएगा, बहुत ध्यान से पढ़िएगा हमने क्या लिखा है। थोड़ा कॉलम मैंने अडाप्ट किया है इसको। मैंने क्या लिखा है, horizontal बार डिक्लेयर किया, vertical बार डिक्लेयर किए। horizontal कॉल लगने के लिए ज़रूरी है कि आप लास्ट कॉलम में नहीं हो, ऑफकोर्स। vertical कॉल लगने के लिए ज़रूरी है कि आप लास्ट रो में नहीं हो। अगर आप लास्ट रो में होंगे तो सिर्फ horizontal कॉल ही लगेगी, और लास्ट कॉलम में होंगे तो सिर्फ vertical कॉल ही लगेगी। ठीक है, I hope you get the point. अच्छा जी, तो अब हम ये जब कर चुके हैं तो इसका हम फ़ायदा उठाएंगे। लाइए यहाँ करते हैं काम, दोबारा से इसको बनाने की कोशिश करते हैं। हम हैं वन वन पर जी, दोनों कॉल लगेंगी। क्यों लगेंगी? horizontal इसलिए लगेगी क्योंकि हाँ ये थ्री नहीं है तो लगेगी कॉल। horizontal लगने से हम आ, पहला रो है और फिर कॉलम है, पहला रो फिर कॉलम, तो horizontal कॉल लगी तो वन कॉमा टू पर पहुंच गए। vertical कॉल क्यों लगेगी? क्योंकि ये थ्री नहीं है। अब यहाँ से भी horizontal लगेगी क्योंकि ये थ्री तो नहीं है ना, वन कॉमा थ्री, और vertical भी लगेगी क्योंकि ये थ्री नहीं है, टू कॉमा टू। यहाँ से horizontal लगेगी क्योंकि ये थ्री नहीं है, और vertical लगेगी क्योंकि ये थ्री नहीं है। अब यहाँ से वन कॉमा थ्री आप एक्चुअली ना दो horizontal चल के इस दीवार पे आ चुके हो। अब यहाँ से सिर्फ vertical कॉल्स लग सकती हैं, vertical कॉल ही लगेगी टू कॉमा थ्री, vertical कॉल ही लगेगी थ्री कॉमा थ्री। अब यहाँ से दोनों लग सकती हैं, horizontal लगेगी, आप टू कॉमा टू पर हैं, horizontal लगेगी तो आप पहुँच जाएंगे टू कॉमा थ्री पे, vertical लगेगी तो आप पहुँच जाएंगे थ्री कॉमा टू पे, horizontal लगेगी तो आप पहुँच जाएंगे टू कॉमा थ्री पे, vertical लगेगी तो आप पहुँच जाएंगे थ्री कॉमा टू पे। अब यहाँ से horizontal अगर लगी तो आप पहुंच जाएंगे थ्री कॉमा टू पे, vertical लग नहीं सकती, आप थ्री कॉमा वन में हैं, vertical लगी तो बाहर निकल जाओगे, तो horizontal ही लगेगी। और यहाँ से भी थ्री कॉमा टू हो गया तो horizontal ही लगेगी। अब यहाँ से आप टू कॉमा थ्री हैं, टू कॉमा थ्री का मतलब क्या होता है, सेकंड रो थर्ड कॉलम, आप सिर्फ vertical कॉल लगा सकते हैं, आप राइट मोस्ट दीवार पर हैं। थ्री कॉमा टू का मतलब क्या होता है, थर्ड रो सेकंड कॉलम, आप सिर्फ horizontal कॉल लगा सकते हैं क्योंकि आप बॉटम वॉल पे हैं। टू कॉमा थ्री से तो सिर्फ vertical कॉल लगती है, थ्री कॉमा टू से तो सिर्फ horizontal कॉल लगती है।
ठीक है, तो ये आपका बन गया ट्री मोर और लेस। अब यहाँ पर आप क्या करोगे, यहाँ से आपको बेस केस है, यहाँ से एक ब्लैंक पाथ रिटर्न किया जाएगा, एक साइज का पाथ रिटर्न किया जाएगा, मतलब पाथ में एक पाथ रिटर्न किया जाएगा। मैं कह रहा हूँ थ्री थ्री से थ्री थ्री जाने कितने पाथ हैं जी, एक पाथ। कौन सा पाथ है जी, वो ब्लैंक पाथ है, खड़े रहो हिलो मत, ठीक है। तो इस ब्लैंक पाथ को टू थ्री से थ्री थ्री का पाथ बनाना हो तो इसके मुंह पे वी लगाना पड़ेगा। वन थ्री से थ्री थ्री का पाथ बनाना हो तो देखिए टू थ्री से थ्री थ्री का पाथ है, बार ध्यान से देखिएगा इसको, टू थ्री से थ्री थ्री का पाथ है वी, ये लिखा हुआ, टू कॉमा थ्री से थ्री थ्री का पाथ है एक वर्टिकल, ये लिखा हुआ। अगर इसको वन थ्री से थ्री थ्री का पाथ बनाना है तो इसके सामने ये वर्टिकल लगाना पड़ेगा ताकि ये वी वी बन जाए, ठीक है। ऐसे ही यहां भी वही बात है, वी थ्री टू थ्री थ्री से थ्री थ्री का पाथ है डॉट, तो थ्री टू से थ्री थ्री का पाथ है एच, और डॉट इंटरैक्ट करके एच बनाएंगे। टू थ्री से थ्री थ्री का पाथ वी, मैं कलर चेंज कर देता हूँ, मिक्स हो रहा है। थ्री टू से थ्री थ्री का पाथ एच, थ्री टू से थ्री थ्री का पाथ एच। अब एक मिनट में ना टू टू पर पूरी मेहनत कीजिएगा, मैं इसको मिटाता हूँ। टू टू पर पूरी मेहनत कीजिएगा, मेरे साथ दीजिएगा बढ़िया वाला मित्रों। One two three one two three, two two से थ्री थ्री के रास्ते चाहिए, आप टू टू पर हैं, ठीक है। आपको पता लग चुका है कि आप horizontal एफर्ट लगाकर, सॉरी मैंने गलत ड्रॉ किया, आप horizontal एफर्ट लगाकर टू कॉमा थ्री पर आए और टू कॉमा थ्री से थ्री थ्री का रास्ता लिखा हुआ ये रहा, एक ही रास्ता है, वो vertical है, तो ये रहा वो रास्ता vertical. तो इस रास्ते को टू टू से थ्री थ्री का रास्ता बनाना हो तो इसके मुंह पे एच लगाना पड़ेगा। और आपको ये पता है आप vertical एफर्ट करके थ्री कॉमा टू पे गए थे और थ्री कॉमा टू से आपको आगे का रास्ता मिला एक एच, ठीक है। उस एच वाले रास्ते को टू टू से थ्री थ्री का रास्ता बनाना हो तो उसके मुंह पे वी एच लगाना, वी लगाना पड़ेगा, जिससे बन जाएगा वी एच, ठीक है। यहाँ भी सेम होगा, एच इस वी के साथ इंटरेक्ट करेगा और वी इस एच के साथ इंटरेक्ट करेगा तो वी एच बन जाएगा, ठीक है जी। ऊपर अगर आगे रास्ता एच है तो और ये भी एफर्ट भी एच है तो एच एच रास्ता बन जाएगा। अब यहाँ मेहनत करते हैं, साथ दीजिएगा, देखते हैं कि आप मेरी मदद कर पाएंगे कि नहीं, आप इसे समझ पाएंगे कि नहीं। One comma two, one two three, one two three, one comma two is this spot, this spot. यहाँ पे बताया है horizontal मूव करके बंदा यहाँ आ जाता है वन थ्री पर, बिल्कुल सही बात है। और वन थ्री से बताया एक ही रास्ता है थ्री थ्री का, उस रास्ते का नाम है वी वी, वो वी वी रास्ता है। और वन टू से एक vertical मोशन करके बंदा आ जाता है टू टू पे, और टू टू से बताए दो रास्ते हैं, एच वी और वी एच।
ये एक रास्ता है एच वी और एक रास्ता है वी एच। तो इन दोनों रास्तों को एच वी और वी एच को अगर यहाँ का रास्ता बनाना है, यहाँ से रास्ता बनाना है, ये आगे के रास्ते हैं एच वी और वी एच, इनको अगर वन टू से थ्री थ्री का रास्ता बनाना है तो इनके मुंह पे वी लगाना होगा, इनके मुंह पे वी लगाना होगा ताकि ये वी एच वी और वी वी एच बन के वन टू से थ्री थ्री के रास्ते बन जाएं। और जो वन थ्री वाला रास्ता है, वन थ्री वाला रास्ता जो वी वी है, उसको अगर वन टू से थ्री थ्री का रास्ता बनाना है तो उसके मुंह पे एच लगाना होगा। तो एच इसके साथ इंटरेक्ट करके बना एच वी वी और वी इन दोनों के साथ इंटरेक्ट करके बना वी एच वी और वी वी एच। सिमिलरली यहाँ पर एच जब इनके साथ इंटरेक्ट करेगा तो बनेगा H H V, H V H और वी इसके साथ इंटरेक्ट करके बनाएगा वी एच एच। और अब यहाँ पर एच इनके साथ इंटरेक्ट करेगा तो बनेगा H H V V, H V H V, H V V H और वी इनके साथ इंटरेक्ट करेगा तो बनेगा V H H V, V H V H, V V H H. और मैं तो आधे सोल्यूशन में सामने अड़ा हुआ था, पर उम्मीद करता हूँ तुम्हें समझ में आया होगा। तो बेस केस लिखना है हमको, बेस केस से हम डरते थोड़े ही हैं। बेस केस में बस मुझे तुम्हें विश्वास दिलाना है कि थ्री कॉमा थ्री से थ्री कॉमा थ्री का एक रास्ता है। कौन सा है वो रास्ता? हिलो ही मत, खड़े ही रहो। क्लास में होता ना कोई तो मुझे अब तक सवाल पूछ चुका होता, सर विश्वास नहीं हो रहा आपकी बातों पर। अब ना समहाउ वीडियो मेकिंग में ये एक थोड़ी समस्या है कि मुझे तुम्हारा फीडबैक नहीं मिलता, तो I do not know कि तुमने इस बात पे विश्वास कर लिया है कि नहीं कर लिया है। ठीक है, nevertheless we are done with the code. ये हमने पाथ को प्रिंट किया, कॉपी कर लिया, कहीं ये लॉग आउट ना कर दे तो। और हमने थ्री थ्री के लिए देखा, हमें थ्री थ्री के लिए क्या आउटपुट ला के देता है कि कंपाइलेशन एरर भी पता लग जाएगी कोई होगी तो। तो आंसर तो ला रहा है, सबमिट करके देखते हैं एक्सेप्ट होता है या नहीं। Lo and behold this gets accepted. तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा, उम्मीद करता हूँ इस बार तो मज़ा आया होगा। मिलते हैं अगले सवाल में। Thank you very much.